हेलो एब्रिवान वेल्कम बैक टू अवर चैनल प्रिया कोईद के एम क्या हाल चाल है आप सभी के जरूर बताईएगा चलिए देखते हैं आज का कोश्चन क्या है आपके लिए तो फ्रेंड्स आज का कोश्चन है आपके लिए वो आपकी क्या करते हैं सबसे ज्यादा तारीफ या बुराई तो कोश्चन कैसा लगा जरूर बताईएगा और ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो हर रोज देखने के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले नहीं चलिए बढ़ते हैं और कोश्चन अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक भी कर दीजेगा और शेयर करना चाहें तो फ्रेंड के साथ शेयर भी कर सकते हैं चलिए चूज कर लीजे एक नमबर डबल वन डबल टू डबल त्री डबल फोर डबल फाइट डबल सिक्स में से किसी एक को दोस्तों क्या आपने अपना नमबर चुन लिया है अगर हां तो बढ़ते हैं अंसर की तरफ अंसर किसी भी बढ़ता सकता है फ्रेंड्स लेकिन उससे पहले आप प्लीज छोटी सी रिक्वेस्ट मान लीजिए वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लीजिए बेल आइकन के साथ जिससे जब भी मैं कोई नई वीडियो अप्लोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे और आप उस वीडियो को सबसे पहले वाच कर सकें चलिए फ्रेंड्स अब देखते एंसर अगर आपने डवल वन चूज किया है तो आपके लिए एंसर ये रहा एंसरें वो आपकी तारीब करते हैं चलिए बढ़ते हैं अगले नंबर की तरफ तो जिसने भी डवल टू को चूज किया है उनके एंसर को देखते हैं तो उनके लिए एंसर आया है वो आपकी बुराई करते हैं क्योंकि वो अब आपको पसंद नहीं करते आप देखते हैं डवल टू का एंसर तो जिसने भी डवल टू को चूज किया उनके लिए एंसर ये रहा एंसरें वो आपकी तारीफ ज़्यादा करते हैं बुराई तब करते हैं जब आप से गुस्सा होते हैं चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं आगे तो फ्रेंड्स अगर आपने डवल टू को चूज किया हैं तो आपके लिए एंसर ये रहा एंसरें वो आपकी बुराई कभी नहीं करतें भले ही आपकी तारीफ ना करें पर वो बुराई कभी नहीं करतें और करेंगे तो सिर्ट तारीफ ही करेंगे चलिए देखतें आप 55 का एंसर क्या है तो जिसने भी 55 को चूज किया है उनके एंसर है वो आपकी पीट के पीछे ना बुराई करते हैं ना तारीफ करते हैं मतलब वो कुछ भी नहीं करते and अगर आपने 66 चूज किया है चलिए देखतें 66 पे क्या है एंसर 100% वो आपकी तारीफ करते हैं I hope आपको वीडियो अच्छा लगाओगा Bye Bye